18 घंटे नहीं, मात्र 8 घंटे में होगा इंदौर हैदराबाद का सफर। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और Telangana को मिलेगी हाई स्पीड कनेक्टिविटी। 15,000 करोड़ में बनेगा 768 किलोमीटर लंबा अत्याधुनिक ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे। ऐसा नहीं है कि एक्सप्रेसवे का जाल केवल नॉर्थ इंडिया या फिर यूपी में ही बिछ रहा है। मध्य भारत को दक्षिण से जोड़ने के लिए सरकार कई एक्सप्रेसवे पर काम कर रही है। इसमें सबसे खास है इंदौर-हैदराबाद अत्याधुनिक ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे। ये इंदौर में तेजाजी नगर से शुरू होकर खंडवा, बुरहानपुर से होता हुआ महाराष्ट्र में जलगांव, नांदेड़ के बाद Telangana की हैदराबाद तक पहुंचेगा। ये एक्सप्रेसवे 768 किलोमीटर लंबा होगा, जिसे करीब 15,000 करोड़ रुपए में बनाया जाएगा। अभी इंदौर से हैदराबाद 870 किलोमीटर दूर है, जिसे पूरा करने में करीब 18 घंटे का समय लगता है। लेकिन एक्सप्रेसवे बनने के बाद ये दूरी घटकर 768 किलोमीटर हो जाएगी, जो 8 घंटे में पूरी हो सकती है। इंदौर मध्य प्रदेश ही नहीं, देश का बड़ा कमर्शियल सेक्टर है। साथ ही IT sector में भी इंदौर का नाम खास रसूख रखता है। वहीं हैदराबाद देश का बड़ा IT hub है। नए एक्सप्रेसवे के बनने से न सिर्फ दोनों शहरों का हाई स्पीड कनेक्टिविटी मिलेगी, बल्कि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और Telangana की रफ्तार भी बढ़ेगी। इंदौर-हैदराबाद एक्सप्रेसवे बनने से लॉजिस्टिक कॉस्ट कम होने की उम्मीद है। अभी इंदौर से रेडीमेड कपड़ा, पाइप, एल्युमिनियम के पार्ट, प्लास्टिक के आइटम, बैटरी का कच्चा माल, दवाइयां, नमकीन आदि हैदराबाद भेजा जाता है। हैदराबाद से प्लास्टिक स्क्रैप, ड्राई फ्रूट, मसाले, गुड़, शक्कर आदि इंदौर आते हैं। एक्सप्रेसवे बनने के बाद इन सारे प्रोडक्ट्स पर ढुलाई खर्च 20 से 30% कम होने का अनुमान है। इंदौर से कई चीजें विदेश भी भेजी जाती हैं, लेकिन पोर्ट से बहुत दूर होने के कारण चुनिंदा व्यापारी ही इसे एक्सपोर्ट कर पाते हैं। लेकिन एक्सप्रेसवे बनने के बाद इंदौर, खंडवा, बुरहानपुर, जलगांव, नांदेड़ की बंदरगाहों से कनेक्टिविटी थोड़ी बेहतर होगी, जिससे लोकल प्रोडक्ट को ग्लोबल पहचान मिल सकती है। इंदौर-हैदराबाद एक्सप्रेसवे के बगल में सरकार इंडस्ट्रियल पार्क भी बनाने पर विचार कर रही है, ताकि निमाड़, विदर्भ के पिछड़े इलाकों में इन्वेस्टमेंट आए और स्थानीय लोगों को रोजगार के बेहतर मौके मिले। 768 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और Telangana का ग्रोथ इंजन बन सकता है। इसके बनने से रियल एस्टेट, टूरिज्म जैसे कई सेक्टर में उछाल आने की उम्मीद है। इंदौर को फूड कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। इंदौर का जायका पूरी दुनिया को अपनी तरफ खींचता है। साथ ही इंदौर देश की क्लीनेस्ट सिटी भी है, जिस पर पूरे देश को मान है। लेकिन अब सरकार इंदौर को मध्य भारत का चमकता सितारा बनाना चाहती है, जिसके लिए इंदौर-हैदराबाद एक्सप्रेसवे मील का पत्थर साबित हो सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, एक भारत न्यूज़।